नमस्कार, VKBNews की सबसे खास, सबसे सटीक और महत्वपूर्ण पेशकश देश प्रदेश दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। महाराष्ट्र में संपूर्ण लॉकडाउन के मुद्दे पर नेताओं और अधिकारियों के बीच एक राय नहीं बन पा रही है। नेता लॉकडाउन लगाने के खिलाफ है, जबकि अधिकारियों का कहना है या तो कड़क प्रतिबंध लगाया जाए या मिनी लॉकडाउन लगाया जाए। तो सिंगर सोनू निगम परिवार के साथ पॉजिटिव आए हैं। उन्होंने कहा कि मैं कई बार कोरोना टेस्ट करवाया और कई बार पॉजिटिव निकला, कोविड पॉजिटिव हूँ, लेकिन मैं मर नहीं रहा हूँ। इसी बीच चर्चित बुली बाई ऐप मामले में मुंबई की साइबर पुलिस ने उधम सिंह नगर जिले के रुद्रपुर से एक युवती को गिरफ्तार किया। यह युवती इंटरमीडिएट पास है और प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रही है। वहीं कोरोना के बढ़ते मामले के बीच केंद्र सरकार और राज्य सरकार एक बार फिर से आमने-सामने है। केंद्रीय स्वास्थ्य राज्य मंत्री डॉक्टर भारती पवार ने प्रदेश सरकार पर केंद्र से मिली निधि को खर्च न करने का आरोप लगाया। उधर प्रदेश भाजपा अध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल ने कहा है कि महाविकास आघाड़ी सरकार के दिमाग में लकवा मार दिया है, सरकार की बुद्धि ही नहीं चल रही है। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
महाराष्ट्र सरकार के भरोसेमंद सूत्रों के मुताबिक सरकार के भीतर वीकेंड लॉकडाउन लगाने को लेकर गंभीर विचार मंथन चल रहा है। खबर है कि लॉकडाउन के मुद्दे पर नेताओं और अधिकारियों के बीच एक राय नहीं बन पा रही है। नेता लॉकडाउन लगाने के खिलाफ है, जबकि अधिकारियों का कहना है कि या तो कड़क प्रतिबंध लगाए जाए या मिनी लॉकडाउन लगाया जाए। इन हालात में अब फैसला मुख्यमंत्री और उपमुख्यमंत्री को लेना है। प्रशासनिक अधिकारियों का दबाव है कि यदि एक दो दिन में ही फैसला नहीं लिया तो स्थिति और बिगड़ सकती है, जबकि नेताओं का कहना है कि हर जिले की स्थिति अलग-अलग तरह से प्रभावित हो रही है, इसलिए हर जिले के प्रतिबंध अलग-अलग तरह के होने चाहिए। हालांकि सूत्रों का कहना है कि वीकेंड यानी शनिवार और रविवार को लॉकडाउन लगाए जाने को लेकर सहमति बनती नजर आ रही है और बाकी दिनों के लिए प्रतिबंधों को सख्त किए जाने की बात की जा रही है। बता दें कि तेजी से फैलते संक्रमण के चलते मुंबई, ठाणे समेत कई महानगर पालिका क्षेत्रों में स्कूल 31 जनवरी तक बंद कर दिए गए हैं। जिस रफ्तार से संक्रमण बढ़ रहा है, राज्य में फिर से लॉकडाउन की अटकलें लगाई जा रही है। हालांकि राज्य के स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे का कहना है कि राज्य के सिर्फ 4 जिलों में संक्रमण की रफ्तार तेज है, इसीलिए पूरे राज्य में लॉकडाउन लगाने की कोई स्थिति फिलहाल नहीं है।
बॉलीवुड सिंगर सोनू निगम और उनका पूरा परिवार कोरोना पॉजिटिव पाया गया। इस बात की जानकारी सिंगर ने इंस्टाग्राम पर वीडियो शेयर करते हुए फैंस के साथ साझा की है। इस वीडियो में उन्होंने बताया है कि उनके साथ उनकी पत्नी मधुरिमा, बेटा नीवान और बहन भी कोरोना पॉजिटिव है। उन्होंने लोगों से कहा है कि डरने की नहीं, लेकिन संभलने की जरूरत है। सिंगर अभी अपनी पूरी फैमिली के साथ क्वारंटाइन में है। जानकारी के लिए बता दें कि सोनू निगम इन दिनों इंडिया से दूर दुबई में है। सोनू ने अपने इंस्टाग्राम पर वीडियो शेयर करते हुए लिखा है कि आप सभी को नए साल की शुभकामनाएँ। मैं कोविड पॉजिटिव हूँ। आगे वो वीडियो में अपनी कोविड पॉजिटिव रिपोर्ट और काम के बारे में अपडेट करते हुए दिख रहे हैं। वह वीडियो में बताते हैं कि मैं कोविड पॉजिटिव हूँ। ये बात कुछ लोगों को पता है और बहुत लोगों को नहीं पता है, लेकिन ये सच है। मुझे लग नहीं रहा है कि मैं कोविड पॉजिटिव हूँ। हालाँकि अभी मैं दुबई में हूँ। मुझे इंडिया आना था क्योंकि भुवनेश्वर में मुझे परफॉर्म करना था और सुपर सिंगर सीजन तीन का शूट भी करना था। मैंने कई बार कोरोना टेस्ट करवाया और पॉजिटिव निकला। मुझे कुछ पता ही नहीं चल रहा है, लेकिन मुझे उम्मीद है कि मैं धीरे धीरे ठीक हो जाऊँगा। मैंने कितनी बार वायरल और गले की खराबी में कॉन्सर्ट्स किए हैं और उससे तो ये काफी बेहतर है। कोविड पॉजिटिव हूँ, लेकिन मैं मर नहीं रहा हूँ। चर्चित बुली ऐप मामले के तार उत्तराखंड से भी जुड़े हैं। मुंबई की साइबर पुलिस ने उधम सिंह नगर जिले के रुद्रपुर से एक युवती को गिरफ्तार किया है। ये युवती इंटरमीडिएट पास है और प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रही है। आरोप है कि उसने ट्विटर के माध्यम से समुदाय विशेष की महिलाओं की बोली लगवाई थी। बताया जा रहा है कि वो तीन अकाउंट संचालित कर रही थी। मुंबई पुलिस ट्रांजिट रिमांड में उसे महाराष्ट्र लेकर आई है। इधर इस मामले में उत्तराखंड पुलिस मुंबई पुलिस से जानकारी जुटा रही है। बताया जा रहा है कि बुली बाई ऐप पर समुदाय विशेष की सौ से ज्यादा महिलाओं के फोटो अपलोड किए गए हैं। इन फोटो पर उनकी बोली लगाई जा रही है। कुछ दिन पहले महाराष्ट्र के गृह मंत्री ने इस मामले में पुलिस को कार्रवाई करने के निर्देश दिए थे। पुलिस ने पड़ताल करने के बाद सोमवार को बेंगलुरु से एक युवक को गिरफ्तार किया था। इंजीनियरिंग का ये छात्र विशाल खालसा सुपरमिस्ट नाम से अकाउंट चला रहा था। सब कुछ पंजाबी में लिखा हुआ था। कुछ दिन बाद उसने अपने अकाउंट का नाम भी बदल दिया था। इसी क्रम में पड़ताल करते हुए पता चला कि एक जनवरी को भी एक पोस्ट हुई थी। ये पोस्ट जाट खालसा नाम के ट्विटर हैंडल से किया गया था। तलाशी करते हुए पुलिस इस युवती तक पहुँच गई। उत्तराखंड पुलिस के प्रवक्ता सेंथिल अबुदई कृष्णराज एस ने बताया कि श्वेता सिंह नाम की युवती को गिरफ्तार किया गया है। जांच में सामने आया है कि युवती एक नेपाली युवक के संपर्क में थी। कोरोना के बढ़ते मामले के बीच केंद्र सरकार और राज्य सरकार एक बार फिर से टकराव सामने आया है। केंद्रीय स्वास्थ्य राज्य मंत्री डॉक्टर भारती पवार ने प्रदेश सरकार पर केंद्र से मिली निधि को खर्च न करने का आरोप लगाया है। कल पवार ने राज्य अतिथि गृह सह्याद्री में कोरोना की स्थिति को लेकर समीक्षा बैठक की। इसके बाद कहा कि केंद्र सरकार ने कोरोना महामारी के मद्देनजर स्वास्थ्य सुविधाएँ बढ़ाने के लिए पर्याप्त निधि उपलब्ध कराया है, लेकिन राज्य में स्वास्थ्य सुविधाएँ बढ़ाने की दृष्टि से काम धीमी गति से शुरू है।
पवार ने कहा कि कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं, यदि हमने जल्द स्वास्थ्य सुविधाओं को मजबूत नहीं किया तो अफरा तफरी की स्थिति पैदा हो सकती है। इसलिए मेरा आग्रह है कि राज्य सरकार काम की गति बढ़ाए। इसके जवाब में प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने कहा कि राज्य सरकार ने कुछ परियोजना के लिए सीएसआर से मिली निधि का उपयोग किया है, इसलिए केंद्र सरकार की निधि का दूसरे परियोजनाओं में इस्तेमाल के लिए अनुमति मांगी गई है। हद तो तब हो गई जब केंद्रीय स्वास्थ्य राज्य मंत्री पवार की ओर से बुलाई बैठक में शामिल न होने पर टोपे ने कहा कि मैं पुणे में एक महत्वपूर्ण बैठक होने के कारण बैठक में शामिल नहीं हो सका, लेकिन उस बैठक में स्वास्थ्य विभाग के सभी अधिकारी मौजूद थे। इस घटनाक्रम से भी दोनों सरकारों के बीच की तल्खियों का अंदाजा सहज हो रहा है। प्रदेश भाजपा अध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल ने राज्य की तीन दलों की महाविकास आघाड़ी सरकार पर तीखी टिप्पणी की है। सांगली में पाटिल ने कहा कि महाविकास आघाड़ी सरकार के दिमाग में लकवा मार दिया है, सरकार की बुद्धि ही नहीं चल रही है। सरकार एसटी कर्मचारियों की हड़ताल को खत्म करने समेत अन्य समस्याओं पर कोई फैसले नहीं ले पा रही है। याद रहे, साल 2014 में कांग्रेस राकांपा आघाड़ी सरकार के समय राकांपा अध्यक्ष शरद पवार ने कहा था कि तत्कालीन मुख्यमंत्री पृथ्वीराज चव्हाण के हाथ में लकवा मार दिया है, इसलिए चव्हाण फाइलों पर हस्ताक्षर नहीं करते हैं। पाटिल ने कहा कि आघाड़ी सरकार में तत्कालीन मुख्यमंत्री चव्हाण का काम करने का एक अलग ही तरीका था। वे मुख्यमंत्री कार्यालय में आई हुई सभी फाइलों को पढ़ने के बाद ही उस पर हस्ताक्षर करते थे। कई बार चव्हाण फाइल पढ़ने के बाद वे अपने जेब से कलम निकालकर उसका ढक्कन निकालते थे, फिर कलम का ढक्कन बंद करके कलम को जेब में रख लेते थे। फिर वे कहते थे कि मैं फाइल पर हस्ताक्षर बाद में करूंगा। इससे परेशान होकर पवार ने कहा था कि चव्हाण के हाथ में लकवा मार दिया है, इसलिए वह फाइलों में हस्ताक्षर नहीं करते थे। पाटिल ने कहा कि इसी कारण से पवार ने साल 2019 के विधानसभा चुनाव से दो महीने पहले कांग्रेस के नेतृत्व वाली सरकार से समर्थन वापस ले लिया था। इस बयानबाजी को लेकर तीखी प्रतिक्रियाएं भी आ रही हैं।
भाजपा सांसद वरुण गांधी फिर बिफरे हैं। उन्होंने कहा, यदि जनता की समस्याओं को मैं नहीं उठाऊंगा तो फिर चुनाव लड़ने, सांसद बनने या राजनीति करने के कोई मायने नहीं है। वहीं पंजाब में किसानों ने फिरोजपुर में पीएम मोदी की रैली का विरोध टाल दिया है। फैसला हुआ कि 15 मार्च को प्रधानमंत्री मोदी किसानों से मिलेंगे। इसी बीच दिल्ली में फिर मौसम ने करवट ली है। आसमान में घना कोहरा छाया हुआ है, जिससे विजिबिलिटी काफी कम हो गई है। कई इलाकों में बारिश होने के होने से और ठंड बढ़ने के आसार है। उधर चुनाव आयोग ने संकेत दिया है कि कोरोना की तेज गति को देखते हुए पांच राज्यों के होने वाले विधानसभा चुनाव की घोषणा के साथ ही सभाओं और रैलियों में कोविड प्रोटोकॉल के तहत सख्ती शुरू की जा सकती है। तो जम्मू कश्मीर के पुलवामा में सुरक्षा बलों को बड़ी सफलता हाथ लगी है। सुरक्षा बलों ने जैश ए मोहम्मद के तीन आतंकियों को मार गिराया है। इनमें से एक पाकिस्तान का आतंकी भी शामिल है।
देश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ। बीजेपी के सांसद वरुण गांधी ने कहा है कि जनता ने मुझे अपने मुद्दे उठाने के लिए ही सांसद चुना है। यह मेरा लोकतांत्रिक कर्तव्य है कि मैं जनता के विषयों पर बोलूं। यदि जनता की समस्याओं को मैं नहीं उठाऊंगा तो फिर चुनाव लड़ने, सांसद बनने या राजनीति करने के कोई मायने नहीं है। मुद्दे पार्टी या सरकार की सुविधा देखकर या किसी को असहज करने के लिए नहीं उठाए जाते। साल भर से किसानों का देशव्यापी आंदोलन चल रहा था। वे सड़क पर बैठे हुए थे। 700 से ज्यादा किसान इसमें शहीद हो चुके थे। उनकी पीड़ा को समझना चाहिए था, इसलिए मैंने उनकी बात की। हमें समझना होगा, हमारे देश में लोकतंत्र है। किसान ने भी बीजेपी को वोट दिया था। इतने बड़े वर्ग की अवहेलना करके कोई भी पार्टी राजनीति में टिक नहीं सकती। अंत में किसानों की बात मानकर कानून वापस ले लिए गए। यह लोकतंत्र की विजय है। इससे लोकतंत्र और मजबूत हुआ है। लेकिन दिक्कत यह है कि किसानों को फसलों की उचित और लाभकारी कीमत नहीं मिल रही। लागत बढ़ रही है। खेती घाटे का सौदा बन चुकी है। अतः युवा खेती नहीं करना चाहते। दूसरा, बेरोजगारी बहुत बड़ी समस्या है। बेरोजगार युवाओं को उचित रोजगार उपलब्ध करवाना, उनकी ऊर्जा को सकारात्मक रूप से देश हित में उपयोग करना देश के भविष्य के लिए अत्यंत आवश्यक है। तीसरा, अर्थव्यवस्था अलग-अलग कारणों से बहुत खराब स्थिति में है, जिसका दुष्परिणाम महंगाई, बेरोजगारी आदि के रूप में सामने आ रहा है। पंजाब में किसानों ने फिरोजपुर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की रैली का विरोध टाल दिया है। इस संबंध में कल देर रात किसान नेताओं की केंद्रीय मंत्री गजेंद्र शेखावत से मीटिंग हुई, जिसमें फैसला हुआ कि 15 मार्च को पीएम मोदी किसानों से मिलेंगे। यह मुलाकात दिल्ली स्थित विज्ञान भवन में होगी। इसके अलावा 15 जनवरी से पहले एमएसपी पर कानूनी गारंटी वाली कमेटी बना दी जाएगी। किसानों को यह भी भरोसा दिया गया है कि आंदोलन के दौरान पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश में दर्ज हुए केस 31 जनवरी तक वापस ले लिए जाएंगे। किसान मजदूर संघर्ष कमेटी के नेता सरवन सिंह पंधेर ने कहा कि फिलहाल किसान फिरोजपुर में बैठे हैं, हम विरोध नहीं करेंगे, लेकिन केंद्र से अभी हमें लेटर का इंतजार है। अगर पत्र मिल गया तो फिर पीएम का विरोध टाल दिया जाएगा। दरअसल फिरोजपुर में प्रधानमंत्री की रैली का पता चलते ही किसान विरोध कर रहे थे। उनका कहना था कि केंद्र ने कृषि कानून वापस ले लिए, लेकिन अभी तक बाकी मांगे नहीं मानी। इनमें सबसे बड़ी मांग एमएसपी पर कानूनी गारंटी के लिए कमेटी बनाना और किसानों पर दर्ज केस वापस लेना है। किसानों का कहना था कि पहले इन पर फैसला होना चाहिए, फिर पीएम को पंजाब आना चाहिए। हालांकि इस पर अब किसानों और केंद्र सरकार के बीच सहमति बनती नजर आ रही है।
दिल्ली वाले ठंड और प्रदूषण के सितम से परेशान है। आसमान में घना कोहरा छाया हुआ है, जिससे विजिबिलिटी काफ़ी कम है। कई इलाकों में बारिश होने से और ठंड बढ़ने के आसार है। पश्चिमी विक्षोभ के असर से दिल्ली के मौसम में अगले तीन चार दिनों में बदलाव देखने को मिलेगा। बादल और हल्की बरसात से दिन के तापमान में चार डिग्री तक गिरावट होने की संभावना है। वहीं न्यूनतम तापमान में इजाफा होगा। देश के उत्तरी हिस्से में एक सक्रिय पश्चिमी विक्षोभ का प्रभाव देखने को मिल रहा है। इसके चलते उच्च हिमालयी क्षेत्रों में बारिश और बर्फबारी हो रही है। वहीं पंजाब, हरियाणा, राजस्थान और दिल्ली जैसे उत्तर भारत के इलाकों में बादल व बरसात की गतिविधियां संभावित है। वहीं दिन के समय भी बादल छाए रहेंगे। बादल छाए रहने के चलते धूप कम निकलेगी। इससे दिन के तापमान में गिरावट आएगी और न्यूनतम तापमान में इजाफा होगा। इसके दौरान हवा की गति भी 12 किलोमीटर प्रति घंटे तक पहुंच सकती है। लंबे अरसे से हवा की गति बेहद कम रही है, इसलिए दिल्ली के लोग लगातार भयावह प्रदूषण का सामना कर रहे हैं। नवंबर के बाद से ही हवा की गुणवत्ता लगातार खराब श्रेणी में चल रही है। इस दौरान ज्यादातर समय वायु गुणवत्ता सूचकांक 300 अंक से ऊपर यानी बेहद खराब या गंभीर श्रेणी में रहा। फिलहाल कोरोना के ओमिक्रॉन वेरिएंट के बढ़ते प्रसार के बीच भी चुनावी रैलियां, बाइक रैलियों, नुक्कड़ सभा और जनसभाओं पर कोई प्रतिबंध नहीं है। लेकिन कोरोना की तेज गति को देखते हुए पांच राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनाव की घोषणा होने के साथ ही सभाओं और रैलियों में कोविड प्रोटोकॉल के तहत सख्ती शुरू की जा सकती है। निर्वाचन आयोग के सूत्रों ने कहा है कि रैलियों पर प्रतिबंध कोविड 19 दिशा निर्देशों के तहत लगेगा, जैसा कि पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव में किया गया था। इन रैलियों पर राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन कानून 2005, महामारी एक्ट अठारह तथा राज्य आपदा नियमन कानून के तहत जिलाधिकारियों व निर्वाचन अधिकारियों को पूर्ण शक्ति दी जाएगी। वे कोरोना के प्रसार को देखते हुए अपने इलाकों में रैली आयोजित करने न करने का निर्णय कर सकेंगे। आयोग के सूत्रों ने कहा कि यदि राजनीतिक पार्टियां और उम्मीदवार प्रोटोकॉल का पालन नहीं करते हैं तो आयोग रैलियों पर रोक लगाने से भी नहीं झिझकेगा, लेकिन यह होगा तभी जब चुनाव की घोषणा हो जाएगी। घोषणा होते ही आयोग राज्यों का प्रशासन अपने हाथ में ले लेगा। अनुच्छेद 324 के तहत आयोग को यह शक्ति हासिल है। फिलहाल पांच चुनावी राज्यों यूपी, गोवा, पंजाब, उत्तराखंड और मणिपुर में खूब चुनावी रैलियां हो रही है, लेकिन मतदान की घोषणा होते ही आयोग 9 अप्रैल 2021 को जारी कोविड प्रोटोकॉल को प्रभावी कर देगा। संभावना है कि आयोग इस हफ्ते पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव की घोषणा कर सकता है।
जम्मू कश्मीर के पुलवामा में सुरक्षा बलों को बड़ी सफलता हाथ लगी है। सुरक्षा बलों ने जैश ए मोहम्मद के तीन आतंकियों को मार गिराया है। इनमें से एक पाकिस्तान का आतंकी भी शामिल है। फिलहाल इलाके में तलाशी अभियान जारी है। एक रिपोर्ट के अनुसार खुफिया विभाग से पुलवामा जिले के चांदगाम इलाके में आतंकियों के छुपे होने की जानकारी मिली थी। इस पर सुरक्षा बलों ने तुरंत इलाके को घेर लिया। सुरक्षा बलों से खुद को घिरा देख आतंकियों ने फायरिंग शुरू कर दी। सुरक्षा बलों ने भी जवाबी कार्रवाई करते हुए जैश के तीन आतंकवादी मार गिराए। इनमें से एक पाकिस्तानी नागरिक है। आईपीजी कश्मीर ने बताया कि अभी तक दो एम फोर कार्बाइन और एक एके सीरीज राइफल सहित आपत्तिजनक सामग्री, हथियार और गोला बारूद बरामद हुआ है। कल दक्षिण कश्मीर के कुलगाम जिले सुरक्षा बलों ने दो आतंकियों को मुठभेड़ में मार गिराया था। दोनों स्थानीय आतंकी लश्कर तैयबा के सदस्य बताए जा रहे हैं। फिलहाल इनमें नामों के बारे में जानकारी नहीं मिली है। गत बुधवार को भी पाकिस्तानी जैश कमांडर समेत तीन आतंकी मारे गए थे। उनके शवों के पास से एक ए के फोर्टी सेवन और एक पिस्टल बरामद हुई है। दिसंबर माह से अब तक सात पाकिस्तानी समेत उनतीस आतंकवादी सुरक्षा बलों के हाथ मुठभेड़ में मारे गए हैं। पिछले पाँच दिनों में घाटी में चौदह आतंकियों का काम तमाम किया गया है, जिसमें चार पाकिस्तानी हैं।
पाकिस्तानी प्रधानमंत्री इमरान खान ने फिर पीएम मोदी और कश्मीर पर जहरीला बयान दिया है। उन्होंने कहा कि मोदी सरकार अंतर्राष्ट्रीय मानवीय कानूनों और अंतर्राष्ट्रीय समझौतों का उल्लंघन कर रही है। वहीं उत्तर कोरिया के तानाशाह किम जोंग उन ने नए साल पर एक बार फिर से किलर मिसाइल का परीक्षण करके कोरियाई प्रायद्वीप में तनाव को भड़का दिया है। तो विश्व स्वास्थ्य संगठन ने चेतावनी दी है कि दुनिया भर में ओमिक्रॉन के बढ़ते मामले को एक नए और अधिक खतरनाक वेरिएंट को जन्म दे सकता है। अगर सावधानी नहीं बरती गई तो संक्रमण की बढ़ती दर दुनिया में विपरीत प्रभाव डाल सकती है। इसी बीच इंग्लैंड में अब जंगली पक्षियों, कौवों आदि को कत्ल करने की इजाज़त दे दी गई है। शिकार के लिए पाले जाने वाले पक्षियों की हिफाजत के लिए यह अनुमति दी गई है। उधर तालिबान ने अफगानिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति अशरफ गनी के दावों के विपरीत कहा है कि उनकी हत्या का कोई योजना नहीं थी, जबकि गनी ने कहा था कि वह नहीं भागते तो कुछ भी हो सकता था। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
जम्मू कश्मीर में कई आतंकियों के संहार से बौखलाए पाकिस्तानी प्रधानमंत्री इमरान खान ने एक बार फिर से पीएम मोदी और कश्मीर पर जहरीला बयान दिया है। इमरान खान ने कहा है कि कश्मीर में संयुक्त राष्ट्र की निगरानी में जनमत संग्रह करने का संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का वादा अभी तक पूरा नहीं हुआ है। पाकिस्तानी पीएम ने आरोप लगाया है कि हिंदुओं का समर्थन करने वाली मोदी सरकार ढिठाई से सुरक्षा परिषद के प्रस्तावों का उल्लंघन कर रही है और कश्मीर में जनसंख्या को बदलने का प्रयास कर रही है।
मोदी सरकार अंतर्राष्ट्रीय मानवीय कानूनों और अंतर्राष्ट्रीय समझौतों का उल्लंघन कर रही है। मोदी सरकार ने कश्मीर का दर्जा बदलकर और जनसंख्या को बदलने का प्रयास करके युद्ध अपराध किया है। पाकिस्तानी पीएम ने अंतर्राष्ट्रीय समुदाय, खासकर संयुक्त राष्ट्र से मांग की कि कश्मीर के युद्ध अपराध के लिए भारत के खिलाफ मुकदमा चलाया जाए। उन्होंने दावा किया कि पाकिस्तान कश्मीरी लोगों के आत्मनिर्णय के लिए जारी संघर्ष में पूरी निष्ठा के साथ खड़ा है। इमरान खान ने यह जहरीला बयान ऐसे समय पर दिया है जब पाकिस्तान के विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी ने हाल ही में कहा था कि उनका देश 19वें दशेष शिखर सम्मेलन की मेजबानी करने के लिए तैयार है। भारतीय नेतृत्व यदि इस्लामाबाद में आने को इच्छुक नहीं है तो वह डिजिटल माध्यम से शामिल हो सकता है। उत्तर कोरिया के तानाशाह किम जोंग उन ने नए साल पर एक बार फिर से किलर मिसाइल का परीक्षण करके कोरियाई प्रायद्वीप में तनाव को भड़का दिया है। उत्तर कोरिया ने जापान सागर में इस किलर मिसाइल का परीक्षण किया है। जापान और दक्षिण कोरिया दोनों ने ही इस मिसाइल परीक्षण की पुष्टि की है। जापान के रक्षा मंत्रालय ने कहा कि ऐसा लगता है कि यह एक बैलिस्टिक मिसाइल थी। दक्षिण कोरिया ने भी अपने पूर्वी तट पर परीक्षण की पुष्टि की है, लेकिन उसने यह नहीं बताया कि यह मिसाइल थी या कुछ और। इससे पहले अक्टूबर महीने में उत्तर कोरिया ने आखिरी बार अपना मिसाइल परीक्षण किया था। उत्तर कोरिया ने अपनी सबमरीन से दागे जाने वाली मिसाइल का परीक्षण किया था। जापान के पीएम फूमियो किशिदा ने उत्तर कोरिया के ताज़ा मिसाइल टेस्ट की पुष्टि की। उन्होंने कहा कि हम यह पता लगा रहे हैं कि मिसाइल कहीं जापान के विशेष आर्थिक क्षेत्र में तो नहीं गिरी। किशिदा ने कहा कि यह बहुत दुखद है कि उत्तर कोरिया पिछले साल से ही मिसाइल का परीक्षण कर रहा है। इससे पहले उत्तर कोरिया के तानाशाह किम जोंग उन ने अपने शासन के 10 साल पूरा होने के मौके पर देश को संबोधित किया था। ऐसा पहली बार देखा गया है जब किम जोंग ने हथियारों और सेना को मजबूत करने के बजाय देश के विकास से जुड़ी बातें की है। संयुक्त राष्ट्र की रिपोर्ट के अनुसार उत्तर कोरिया इस समय भुखमरी के दौर से गुजर रहा है। ऐसे में किम जोंग अपनी जनता को इस मुश्किल वक्त से निकालने के लिए हर संभव प्रयास कर रहे हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने चेतावनी दी कि दुनिया भर में ओमिक्रॉन के बढ़ते मामले एक नए और अधिक खतरनाक वेरिएंट को जन्म दे सकता है। WHO ने कहा है कि ओमिक्रॉन दुनिया भर में आग की तरह फैल चुका है। हालांकि इससे पहले ओमिक्रॉन को कम गंभीर माना जा रहा था और यह भी कहा जा रहा था कि इस नए वेरिएंट से जीवन सामान्य की ओर बढ़ रहा है। लेकिन WHO के वरिष्ठ आपात अधिकारी कैथरीन स्मॉलवुड ने चेतावनी दी कि अगर सावधानी नहीं बरती गई तो संक्रमण की बढ़ती दर दुनिया में विपरीत प्रभाव डाल सकती है। जिस रफ्तार से ओमिक्रॉन बढ़ रहा है, उतना ही यह प्रसारित हो रहा है। इसलिए इस बात की संभावना भी बहुत ज्यादा है कि यह कोरोना के एक नए और बेहद खतरनाक वेरिएंट को जन्म भी दे सकता है। हालांकि अब तक ये सामने आया है कि डेल्टा वेरिएंट के मुकाबले ओमिक्रॉन मरीज की मौत का कारण कम बन रहा है, लेकिन कौन कह सकता है कि अगला वेरिएंट क्या करे। हम एक बहुत ही खतरनाक चरण में हैं। हम पश्चिमी यूरोप में संक्रमण दर में काफी वृद्धि देख रहे हैं और इसका पूरा प्रभाव अभी तक स्पष्ट नहीं है। गंभीर बीमारी वाले लोगों के इस संक्रमण की चपेट में आने से मौत का आंकड़ा भी बढ़ सकता है। इससे अस्पतालों पर भी बोझ बढ़ेगा और महामारी जैसा संकट पैदा हो सकता है। इसलिए बेहद सतर्क रहने की जरूरत है। कोविड प्रोटोकॉल का पूरी तरह पालन करते रहे। इंग्लैंड में अब जंगली पक्षियों, कौवों आदि को कत्ल किया जा सकता है। शिकार के लिए पाले जाने वाले पक्षियों की हिफाजत के लिए जंगली पक्षियों को कत्ल करने की इजाज़त दी गई है। इंग्लैंड में अब लोग जंगली पक्षियों को गोली मार सकते हैं ताकि वे शिकार के लिए पाले जा रहे अपने पक्षियों की रक्षा कर सकें। देश में हर साल करोड़ों खूबसूरत पक्षी सिर्फ इसलिए पाले पोसे जाते हैं ताकि उनके साथ शिकार का खेल खेला जा सके। इन पक्षियों को पालने वाले उन्हें खिला पिलाकर मोटा ताज़ा कर देते हैं ताकि उनकी रफ्तार कम रहे और शिकार का मौसम आने पर उन्हें निशाना बनाना आसान हो। देश में कई साल से यह बहस चल रही थी कि इंसानों के शिकार के लिए पाले जाने वाले पक्षियों को बचाने के लिए शिकारी पक्षियों को मार देने का अधिकार दिया जाना चाहिए या नहीं। तीन जनवरी को इंग्लैंड के पर्यावरण, खाद्य और ग्रामीण मामलों के मंत्रालय ने इस संबंध में नए दिशा निर्देश जारी किए हैं। परिभाषा में बदलाव, नए दिशा निर्देशों में लाइव स्टॉक की परिभाषा में बदलाव कर दिया गया है, जिसके तहत यह सुनिश्चित किया जाता है कि शिकारी पक्षियों को कब पालतू माना जाएगा और कब नहीं। इसके अलावा निशानेबाजी के लिए इंग्लैंड में दिए जाने वाले लाइसेंस के नियमों में भी बदलाव किया गया है। नए नियमों के तहत गेम कीपर्स यानी शिकार के लिए पक्षी पालने वाले कौवों की विभिन्न प्रजातियों को उस सूरत में गोली मार सकते हैं जब वे उनके पालतू पक्षियों जैसे तीतर आदि के लिए खतरा बन रहे हो। तालिबान ने अफगानिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति अशरफ गनी के दावों के विपरीत कहा है कि उनकी हत्या की कोई योजना नहीं बनाई थी। मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक तालिबान नियुक्त अफगानिस्तान के उप प्रधानमंत्री मुल्ला अब्दुल गनी बरादर ने दावा किया कि कई पूर्व अधिकारी और मंत्री काबुल में शांतिपूर्वक रह रहे हैं और उन्हें किसी तरह की हानि नहीं पहुंचाई गई है। अफगानिस्तान के उप प्रधानमंत्री मुल्ला अब्दुल गनी बरदार ने कहा कि तालिबान के शीर्ष नेता मुल्ला हैबतुल्ला अखुनजादा ने काबुल पर कब्जे के बाद आम माफी का ऐलान कर दिया था, जिसमें पूर्व राष्ट्रपति भी शामिल थे। खामा प्रेस ने बरादर का हवाला देते हुए कहा कि तालिबान ने पिछले साल 15 अगस्त को काबुल पर कब्जा करने के बाद अशरफ गनी को मारने की योजना नहीं बनाई थी। गौरतलब है कि अफगानिस्तान से भाग निकलने के बाद तत्कालीन राष्ट्रपति अशरफ गनी ने सितंबर में एक वीडियो क्लिप जारी कर कहा था कि वह रक्तपात, काबुल के विनाश और अफगानिस्तान के एक और राष्ट्रपति की हत्या को रोकने के लिए देश छोड़कर भागे थे। अगर नहीं भागता तो हमारे साथ कुछ भी हो सकता है। उस समय कहा गया था कि गनी अपने साथ अकूत संपत्ति लेकर भागे थे, लेकिन उन्होंने इसका खंडन किया था।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।